हेलो गाइस, वेलकम तो प्रासी टेक टेवी, फ्लैश बैक एपिसोल टू, आज के वीडियो में हम देखने वाले है कुछ इंट्रेसिंग न्यूस इन टेकनोलोजी और बात करेंगे छे न्यूस पर, तो लेट्स गो आज की फर्स न्यूस है, वन प्लस बड्स के उपर, वन प्लस ने लॉंज़ के उनके ट्रूली वायर्नेस बड्स, जो वन प्लस नॉट के साथ एवलेबल होंगे, ऑन पूर्थ ऑफ ऑउगस्ट, बहुत कमाल के फीचर्स के साथ आता है, वन प्लस बड्स, वन प्लस बड्स का अब आप टेलिग्राम जट से यूज अपडेट अब आप टेलिग्राम पर दो जी बी तके फाइल शेयर कर सकते हो। रिसेंटली टेलिग्राम ने एक नियू अपडेट रोल किया जहां दो मेन हाईलाइटेट फीचर थे। पहला profile video on telegram, अब आप profile पर video display कर सकते हो, second news is telegram increase file sharing limit, जहाँ file sharing limit थी 1.5 GB, अब आप telegram पर 2 GB तक के file share कर सकते हो, which is better and convenient update. 3rd news है about Samsung M31S, Samsung ने launch किया उनके M series में एक new smartphone M31S, जोकि एक slight update है उनके 5 months older M31 से, इसकी starting price है Rs. 19,499, अगर आपको Samsung M31S के specifications देखना है, market में कब आने वाला है, वो जानना है, तो मैंने already एक separate video बनाया है, उपर के link को क्लिक करके आप वो video चेक कर सकते हो, Moving on, 4th news है about Google Pixel 4A, कुछ sources के leaks है that Google confirm Pixel 4A rebels coming on August 3rd, यहां image share किया है about Pixel 4A, और अभी देखते हैं और कितना wait करना पड़ेगा, अगर कोई news है तो मैं चैनल के Instagram पेज पर post update करता रहूँगा, Instagram account के link मैंने description box में डाल दी है, तो बढ़ता है 5th news की तरफ, 5th news है for all iPhone lovers, तो भाईयो, मैं बता दूँ कि iPhone 11 की assembly स्टार्ट हो चुकी है, Yes, Foxconn के चने प्लाइंड में already स्टार्ट हो चुकी है, कुछ sources के हिसाब से iPhone 11 की first batch already available है अट चने रीटेल स्टोर्स में, Apple के ये मूँज से आपको price में बहुत डिफरेंस दिखेगा, क्योंकि Apple सेव करता है 20% of import taxes, ultimately आपको एक price drop देखने मिलेगा, और सून online sites पे retail stores पे approximately 7-8000 का price drop आपको मिल सकता है, आज की 6th news है about iPhone 12 slash iPhone 2020 पे, news आई है that Apple confirm iPhone 12 will not be arriving in September, because of the pandemic, Apple अपने iPhone 12 की लाइनप September में launch नहीं कर सकता, Apple said iPhone लाइनप will be delayed by few weeks, अब तक पता नहीं next date क्या होगी, अगर कोई updates आई तो sure मैं आप से share कर दूँगा, ओके तो ये थे आज के वीडियो के 6 news, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, कमेंट करना अपने वीउस, सब्सक्राइब कर देना चानल को, और अगर यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ही रहे हो, प्लीस लगे हाथ इंस्टाग्राम पेच को भी फॉलो कर देना, तक राहिए प्थूटूब चैनल को नपने वीगियों,